नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे अपने चैनल deepeducation पर। और जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा कि ctet 2023 का जो एग्ज़ाम है हमारा, जो कि आपका अगस्त में होना था, ये एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, परीक्षा में कुछ बहुत बड़े बदलाव हुए हैं, तो उन बदलावों की वजह से यह पॉसिबल हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा कि आपका एग्ज़ाम 20 तारीख को है और आपका जो भी सेंटर आपने चूज़ किया था उसी में होगा या कहाँ होगा, इसमें हम आज चर्चा करेंगे थोड़ी सी। तो आप लोग जो भी पहली बार आए हैं चैनल पे, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको ऐसी जानकारी मिलती रहे। तो देखते हैं सबसे पहले जो हमारा नोटिफिकेशन है, अभी जो एक इसमें नोटिस आया है, तो नोटिस क्या कहता है, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है, पब्लिक नोटिस है भाई, कि the candidates registered for seventeenth edition of Central Teacher Eligibility Test यानी ctet, इसका एग्जामिनेशन जो होना था ऑनलाइन, ठीक है, लिखा है will now be conducted in offline mode, यानी पेन पेपर ओएमआर बेस्ड। पहले यह है कैसा था, ऑनलाइन था, कंप्यूटर बेस्ड था, लेकिन अब इसको क्या कर दिया गया है, चेंज करके कर दिया है कि फिर से ऑफलाइन में, जो कि कब होगा, ये आपका दिया हुआ है डेट 20 अगस्त 2023 को, संडे को, all over India in the specified cities, ठीक है। The detailed information bulletin contain details of examination, syllabus सब बता रखा है। तो देखिए, पहले ऑनलाइन था, सेंटर कम थे, अब ऑफलाइन में सेंटर ज़्यादा हो सकते हैं। आपने जो भी सेंटर चूज किया होगा उन सभी सेंटर्स पे तो एग्जाम अब तो नहीं होंगे, क्योंकि पहले ऑफ ऑनलाइन वाले थे, अब ऑफलाइन वाले हो जाएंगे। तो सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि क्या इस 20 अगस्त को एग्जाम हो पाएगा, और अगर होगा तो admit card kab aayega? क्योंकि भाई बहुत बच्चे ऐसे थे जिन्होंने फॉर्म भरा और उनको उनका होम टाउन अवेलेबल नहीं था उस टाइम पे, तो उन्होंने अपने नियर बाय सिटीज में भी सेंटर को चूज किया है। तो अब उनका क्या होगा, है ना। तो अब उनके साथ होगा क्या, ऐसा एक चीज हो सकती है यहाँ पर कि जिन्होंने फॉर्म भरा है अदर सिटीज में, तो होता क्या है, जैसे कि आपका मान लीजिए होम टाउन है लखनऊ, जैसे मैं लखनऊ से हूँ, और मान लीजिए जब मैंने फॉर्म भरा था लखनऊ में उस टाइम अप्रॉक्स मुझे याद नहीं है, मैंने मान लिया कि 1 लाख बच्चों की कैपेसिटी थी एग्जाम करवाने की, इतने बच्चों का, और जिनका नहीं हुआ यहाँ पे उन्होंने क्या किया, उन्होंने कानपुर सेंटर भर दिया होगा, नहीं तो किसी ने इलाहाबाद डाल दिया होगा, किसी ने देहरादून, किसी ने दिल्ली डाल दिया होगा। तो अब क्या हो सकता है, ये कैपेसिटी भी बढ़ जाएगी। अगर ऑफलाइन होगा तो ये भी बढ़ जाएगा, या हो सकता है कि कम भी हो जाए, बढ़ने की उम्मीद ज़्यादा है। तो क्या होगा, आपका जो भी आपने एड्रेस दिया होगा, अपना करस्पॉन्डेंस का एड्रेस, तो करस्पॉन्डेंस एड्रेस आपका जो भी होगा, अगर आपने लखनऊ है तो हो सकता है कि आपने सेंटर भले कानपुर चूज कर रखा हो, आपको लखनऊ का ही सेंटर मिल जाए। लेकिन अब ये आयोग के लिए बहुत बड़ा टास्क है, इस सारी चीज़ों को इतने कम समय में फिक्स आउट करके एडमिट कार्ड को रिलीज करना। तो एडमिट कार्ड कब से आएगा, आपका अगला सवाल। एडमिट कार्ड जो आने की संभावना है वो आपके अगस्त फर्स्ट से स्टार्ट हो सकती है कि 1 अगस्त से, या ये भी हो सकता है कि 25 जुलाई के बाद से ही एडमिट कार्ड आपके आ जाए। अगर 25 जुलाई को नहीं आते हैं तो आप अगस्त के फर्स्ट वीक में मान लीजिए कि एडमिट कार्ड आ जाना बिल्कुल तय है। ठीक है, तो इसी के साथ इस वीडियो को मैं एंड करता हूं। और आप लोग को अगर दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप लोग लाइक करें, शेयर करें सभी तक, जितने भी एग्जाम का फॉर्म भर रखा है उनको भी पता चले कि पेपर अब ऑफलाइन होगा, ओएमआर पे होगा। और जो लोग पहली बार आए हैं चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दिए। तब तक के लिए thank you, bye bye.